हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप जो है अपने Motorola G thirty two Android mobile phone में आप जो है न्यू Notification setting को आप जो है डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑफ कैसे कर सकते हैं, और ये सेटिंग जो है न्यू Notification डिसेबल करने के बाद काम कैसे करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। इसके बाद आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको डिस्प्ले का ये ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको डिस्प्ले के इस पेज में जो है नीचे की साइड में आना है, ठीक है। नीचे की साइड आएंगे तो यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन डिस्प्ले का ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है, इसे सिलेक्ट करना है। अब लॉक स्क्रीन डिस्प्ले के इस पेज में आपको जो है सबसे नीचे आना है, लास्ट में आप देख सकते हैं यहाँ पे न्यू Notification का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है। इसके सामने वाला एक बटन दे रखा है, ठीक है, इस बटन को आपको सिलेक्ट करना है तो ये सेटिंग आपकी डिसेबल हो जाती है, यानी कि ऑफ हो जाती है। अब ये न्यू Notification setting जो है डिसेबल होने के बाद अब ये कैसे काम करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो जब भी आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन ऑफ होगी, ठीक है, लाइट ऑफ होगी आपके मोबाइल फ़ोन की, और अगर कोई भी Notification आपके मोबाइल फ़ोन पे रिसीव होता है तो आपके मोबाइल फ़ोन की जो लाइट है वो आपकी ऑन नहीं होगी, यानी कि स्क्रीन जो है वो ऑन नहीं होगी जब भी कोई भी Notification आएगा। तो ये सेटिंग जो है जब चालू रहती है, ये सेटिंग जब ऑन रहती है तो होता क्या है कि आपकी कोई भी Notification आता है आपके मोबाइल फ़ोन पे तो आपकी लाइट जो है ना मोबाइल फ़ोन की वो ऑन हो जाती है। लेकिन अब आपने जो है सेटिंग को डिसेबल कर दिया है तो कोई भी Notification आएगा तो आपकी मोबाइल फ़ोन की लाइट जो है वो आपकी ऑन नहीं होगी, ठीक है। ये सेटिंग जो है कुछ इस तरीके से काम करती है आपके Motorola G thirty two Android mobile phone में। अब मैं आपको जो है सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ कि कैसे आप जो है इस न्यू Notification setting को शॉर्टकट तरीके से अपने फ़ोन में कैसे ढूंढ सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या है, सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है न्यू Notification, जो सेटिंग का नेम है ना वो आपको यहाँ पर टाइप करना है। तो नीचे की साइड आपको जो है एक ऑप्शन शो हो जाएगा न्यू Notification का, ठीक है। जब ये ऑप्शन शो हो जाएगा इसे सेलेक्ट कीजिए। तो इससे होता क्या है कि हमारा मोबाइल फ़ोन हमारे को डायरेक्टली इस सेटिंग में पहुंचा देता है, ठीक है, शॉर्टकट तरीके से। तो ये एक शॉर्टकट तरीका भी मैंने आपको बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का।